रक्षित जी एक डिबेट करने के लिए आए हुए हैं। इन्होंने मैसेज भी किया था बहुत पहले मैसेंजर पे कि ये डिबेट करना चाहते हैं विभिन्न मुद्दों पे, तो इनको मैं जोड़ रहा हूँ और इनकी बात सुनते हैं, ये क्या कुछ बताना चाहते हैं।
जी, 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 जी। जी, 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 जी। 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 जी।
प्रगुन अत्रि नाम है इनका। जी बताएं प्रगुन अत्रि।
हेलो अ, नमस्कार।
हम्म हम्म नमस्कार, बताएं।
हाँ। हाँ जी, हाँ जी, मेरा आपसे कई सारे प्रश्न हैं। मैंने आपकी एक वीडियो देखी थी, उसमें आपने कहा है कि जो आर्य थे, जो यहाँ के मूल निवासी हैं, वह कहीं बाहर से आए थे।
कौन सी वीडियो में बताया है?
कि जो थे वो बाहर से आए थे, वो माइग्रेट्स थे दूसरी कंट्रीज़।
कौन सी वीडियो में, कौन सी वीडियो में बताया है?
आप अपना चैनल खोलिए, 1 मिनट मैंने आपका चैनल खोला है, अब मैं आपका चैनल खोल रहा हूँ और आपको वीडियो बता रहा हूँ।
हाँ हाँ बताइए बताइए। हाँ बताइए। और उस पे आपका क्या कहना है?
मैं अ, देखिए आर्य अ, अम, आपने कहा है, फिर मेरा आपसे ये कहना है कि जो बी आर अंबेडकर जी हैं, जिनको आप बहुत मानते हैं।
नहीं, आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि मैं किसको मानता हूँ या मैं किसकी बात मानता हूँ या हाँ।
आपने मैंने आपकी वीडियोज़ में देखा है, आपकी मेंटालिटी है, मेरी बात मेरे को पूरी करने दीजिए मेरी बात पूरी करने दीजिए।
अच्छा, तो आप आप ये कहना चाहते हैं आ,
उसमें आपने बी आर अंबेडकर जी की बुक पढ़ी है, हू वर द शूद्रास?
अरे सुन रहा हूँ आपकी बात, आपकी बात मैं सुन लिया हूँ, अब मेरा पॉइंट र- रहने दीजिए, उसके बाद से फिर बोलिएगा।
मैं आपकी सोच डिसाइड हाँ जी। तो मुझे तो बोलने दीजिए ना, तो मेरा
वन टू वन होगा, वन टू वन होगा ना तभी कुछ पता चल पाएगा, ऐसे तो पता ही नहीं चलेगा आप क्या क्या बोल के निकल जाएंगे। आपने पहले ये कहा कि बाबा साहब जो लिखे हैं या बाबा साहब कहते हैं वही एग्जैक्टली मेरा पॉइंट होना चाहिए। ये आप कैसे डिसाइड करेंगे कि मेरा पॉइंट बाबा साहब का ही होना चाहिए या ज्योतिराव फूले का होना चाहिए या बुद्ध का होना चाहिए या सम्राट अशोक का होना चाहिए? ये आप क्यों डिसाइड करेंगे? मेरा पॉइंट जो है मॉडर्न जो आज का जो एजुकेशनल है या कहते हैं कि जो हमारा साइंस है उसके अनुसार जो तथ्य हैं उसके अनुसार होना चाहिए, या आप खुद डिसाइड करेंगे कि बांध देंगे मुझे कि इसके अनुसार जो वो सोचते थे वही आपको सोचना है, या आप डिसाइड करेंगे? मेरा डिसीजन मेरा है ना, मुझसे जानिए ना कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। या आप क्यों किसी का नाम लेकर कि वो क्या लिखे हैं वही आपको बोलना चाहिए, ये क्या होता है? ये आप नहीं डिसाइड करेंगे। आप अपनी बात रखिए, आप क्या कहना चाहते हैं, मैंने क्या कहा है उस पर आप बात कीजिए। चलिए आगे कंटिन्यू कीजिए।
तो मतलब मेरा पॉइंट ये है म- कि उन्होंने उस बुक में लिखा है कि जो आर्य थ्यो- आर्यन इन्वेज़न की थ्योरी है, वो पूरी तरह से गलत है। जो आर्यन्स थे वो यहीं के मूल निवासी थे। अब इस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, उन्होंने कहा है तो कुछ कुछ रेफरेंस भी दिया होगा ना कि उनको ये बातें कहाँ कहाँ से पता चली हैं।
बिल्कुल, तो औ-
ये भी तो आपने पढ़ा होगा, क्या क्या रेफरेंस दिया है बताएं।
उन्होंने एक तो ये रेफरेंस दिया है कि अगर डीएनए जैसे हम अ, जैसे हम भी मनुष्य हैं, वो दो दूसरे लोग हैं दूसरी कंट्रीज़ के, वो भी मनुष्य हैं। आजकल आपने देखा होगा जैसे एलोन मस्क आपको पता ही होगा।
मुझे लग रहा है कि आप पढ़े नहीं हैं।
वो अ
मुझे लग रहा है कि आप बाबा साहब की किताब पढ़े नहीं हैं।
मैं आपको पूरी तर्क की बात दे रहा हूँ तर्क की बात दे रहा हूँ, सुनिए।
नहीं, नहीं, तर्क मत दीजिए, बाबा साहब ने जो रेफरेंस दिया है वो दीजिए। तर्क सुनने के लिए मैं थोड़े यहाँ बैठा हुआ हूँ। तर्क तो जब आप मुझसे डिबेट करेंगे तब तर्क सुनूँगा ना। आप बाबा साहब का रेफरेंस लेके मुझसे बता रहे हैं तो बाबा साहब का रेफरेंस दीजिए ना कि उन्होंने किसका रेफरेंस लेके ये बातें बोली हैं।
नहीं तो वो ही तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपका इस पे क्या विचार है?
नहीं, नहीं, मुझसे क्यों पूछेंगे? आपका क्लेम है, आप देंगे ना उसका अ, रेफरेंस।
फिर मैं अपना रेफरेंस रखूँ।
चलिए बताइए हमें कि कहाँ से बाबा साहब ने किसका रेफरेंस लेके ये बात गलत कहा है?
जी, क्या? क्या, क्या, क्या?
बताएँ, हम लोग वेट कर रहे हैं। आपको सवाल नहीं पता है, मैंने आपसे क्या पूछा है?
देखिए ये मैं मैंने उनकी मैंने उनकी मैंने मैंने उनकी मैंने उनकी बुक नहीं पढ़ी है।
हाँ, नहीं पढ़ी है, बस यही मैं बोलना चाह रहा था।
आज मैंने बस एक वीडियो देखी है। नहीं पर जितना मैंने सुना है मैं उतना तो आपको बता रहा हूँ।
हाँ, बस, बस, बस यही बस अब रुक जाइए अब रुक जाइए, बस रुक जाइए, 1 मिनट अब रुक जाइए, मुझे बोल लेने दीजिए। देखिए, आपने खुद बाबा साहब की किताब नहीं पढ़ी है और मेरा एक आपने वीडियो देखा और खुद जजमेंट कर लिया कि बाबा साहब ने ये लिखा है, बाबा साहब ने वो लिखा है। बीच में आपने डीएनए शब्द भी इस्तेमाल किया था, आपको तो ये तक भी नहीं पता है कि बाबा साहब के समय में डीएनए की भी बात नहीं आई थी। वो तो 2001 से जब से डीएनए की बात आई है, बामसार्ट ने जो रिपोर्ट टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी इसकी उसके आधार पर जो छापी थी विस्तृत रिपोर्ट, और उसके बाद से बार-बार जो डीएनए की रिपोर्ट आ रही है, तब से ब्राह्मण विदेशी का नारा गूंजा है। ये तो डीएनए रिपोर्ट ने कहा है कि भारत के बहुत सारे संस्कृत वर्ग के जो पुजारी और कई सारे लोग हैं, इनका डीएनए विदेशों से मिलता है। ये बात तो पूरी तरह से डीएनए से साबित हुई है। लेकिन अब मेरा अगर आपने वीडियो देखा होता वास्तव में, आपने ना तो बाबा साहब की किताब पढ़ी है ना मेरा वीडियो ही देखा है। अगर मेरे सारे वीडियो देखे होते, सारे छोड़ दीजिए, 10% भी वीडियो अगर देखे होते तो आपको मेरा नजरिया पता चल गया होता। आप आके कहीं और से पता नहीं कहाँ से देखे हैं, कहाँ से सुने हैं, वो आके मेरे ऊपर थोप रहे हैं कि मैंने ऐसा कहा है, और फिर जिसका रेफरेंस दे रहे हैं उनको भी आपने नहीं पढ़ा है। चलिए अब दूसरा पॉइंट बताइए, दूसरा आपका क्या प्रश्न था? दूसरा किस पर आप डिबेट करना चाह रहे थे?
जो मैंने आपकी एक वीडियो पूरी देखी है ना, जो नहीं डिबेट नहीं म- जो मैंने आपकी दूसरी अ अ, vimanshastra वाली की पंडित अ, सुब्बाराव शास्त्री का षड्यंत्र।
कौन सी वीडियो देखी है? कौन सी वीडियो देखी है? हाँ, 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 बताइए उस पे क्या कहना है?
उसमें जो आपने पॉइंट्स दिए हैं उसमें जो आपने पॉइंट्स दिए हैं वो तो बिल्कुल गलत है।
हम्म हम्म हम्म।
आपने ये भी गलत ठहरा दिया कि जो कि जो शिवकर बापूजी तलपड़े ने अ, वो अ, पहला प्लेन उड़ाया था वो बिल्कुल वो आपने उसे षड्यंत्र त- तक का नाम दे दिया, बल्कि vimanshastra तो बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही पुरानी किताब है।
क्या पॉइंट्स दिए हैं बताइए तो? हम्म, क्या क्या गलत?
और स- जो सुब्बाराव शास्त्री थे वो तो शायद 1940s में शायद उनकी कभी डेथ हुई होगी। तो उससे पहले शिवकर बापूजी तलपड़े ने कैसे प्लेन उड़ा दिया?
अच्छा, तो आप आप हाँ, तो आपने वो वीडियो देखा है जिसमें मैंने दिखाया है ये?
हाँ, थोड़ी देखी है आधी-सी।
देखिए, वो भी थोड़ी सी देखी है और वो भी आधी सी, और चले आए यहाँ पे क्रिटिसाइज करने के लिए, डिबेट करने।
नहीं तो मैं आपकी वीडियो मैं अ, मैं आपकी वीडियो बड़ी देखता हूँ, मैंने
अरे तो यही आपकी दिक्कत है ना, प्रगुण अत्रि, सुनिए मेरी बात को, जब किसी से डिबेट किया जाता है ना, तो अपना जो बस्ता होता है, उसको ना भर के चला जाता है। तर्कस में जो है ना, तीर जो हैं ढेर सारे डाल के चले जाते हैं। बाण जो हैं बहुत सारे, कब किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए। खाली बस्ता लेके चले हैं, आप न वो दू दूसरा बता रहे हैं सुनिए रुक जाइए।
नहीं, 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 आपके पॉइंट्स गलत हैं, आपके पॉइंट्स गलत हैं।
अरे रुक जाइए भाई साहब, मैं आप उस पॉइंट्स पे भी चर्चा करूँगा, पहले एक-एक करके सुनते जाइए, नहीं तो आपको पता भी नहीं चलेगा बात क्या चल रही है। अगर आपने कंप्लीटली वो वीडियो देखा होता, तो फिर आप कहते कि मैं सही हूँ। आप कह रहे हैं कि गलत हैं और बता रहे हैं क्या कि आपने वो वीडियो भी पूरी नहीं देखी है। अभी मैं उस पर चर्चा करनी शुरू करूँ, तो फिर आप यहीं पे गलत साबित हो जाएँगे। चलिए अब चर्चा ही कर लेते हैं उस पे। चलिए बताइए आपका क्या पॉइंट है, कहाँ पे मैंने क्या गलत बताया है?
अ, पंडित सुब्बाराव शास्त्री ने जब अ, vimanshastra का अ, भाष्य किया था, उससे पहले फिर शिवकर बापूजी तलपड़े ने प्लेन कैसे उड़ाया?
हुँ, हुँ। तो आप ये मानते हैं कि शिवकर बापू ने प्लेन उड़ाया था?
बिल्कुल उड़ाया था।
अच्छा, ये कहाँ से आपको कहीं से सबूत मिला होगा? उसने उड़ाया है तो इसका सबूत आपको मिला होगा कहीं न कहीं से?
आप सर्च कीजिएगा, आपको अ, ब्रिटिशर्स का उस टाइम का एक डॉक्यूमेंट मिलेगा। जिसमें उन्होंने जी।
ब्रिटिशर्स का? बताइए वेबसाइट बताइए वेबसाइट बताइए, अभी सर्च करता हूँ मैं।
वेबसाइट तो मैं नहीं बताऊँगा, आप उनकी वीडियो देखते हैं, 1 मिनट रुकिए।
किनकी वीडियो? किनकी वीडियो देखने की आप सलाह दे रहे हैं मुझे?
अमि अ अ, अमित अमित आर्यव्रत।
अरे वो गधे का आप दे रहे हैं मुझे, उस गधे को ये पता ही नहीं है, एबीसीडी उसको नहीं आती है। उस गधे का आप रेफरेंस दे रहे हैं, रिसर्च पेपर आपको पता होता है?
देखिए, आप थोड़ी आप थोड़ी तमीज़ से बात कीजिए, गधे क्या होता है?
आपको टॉप इंस्टीट्यूट आपको जो भारत के जो टॉप इंस्टीट्यूट है 1 मिनट प्रगुण अत्रि मैं आपको बताता हूँ। आपको अगर रेफरेंस देना है ना तो कोई रिसर्च पेपर का हवाला दीजिए जो ये बात कह रहा हो कि हाँ, इन्होंने विमान उड़ाया था। कोई रिसर्च पेपर, वो भी रिसर्च पेपर जो है वेल कोई अच्छा रेफर्ड गवर्नमेंट सेक्टर का हो, उसका आप दीजिए। जैसे जो एरोनॉटिकल डिपार्टमेंट है उसका दीजिए या फिर जो ये मैकेनिकल डिपार्टमेंट है जो इस पर काम करते हैं, एरोनॉटिक्स पे काम करते हैं, उनका कोई रिसर्च पेपर हो वो दीजिए, ताकि पता चले कि हाँ, वो लोग भी इस बात को मानते हैं कि अ, इस पर कोई काम किया था।
ठीक है, ठीक है। अभी, अभी, अभी।
आप एक ऐसे गधे का दे रहे हैं जो रोज़ फेक न्यूज़ फैलाता है।
अब सुन अब सुनिए अब सुनिए अब सुनिए, आप एंशिएंट एलियंस देखते हैं हिस्ट्री हिस्ट्री चैनल पे आता है, उसमें बड़े-बड़े साइंटिस्ट कैलिफ़ोर्निया की यूनिवर्सिटी ने कैलिफ़ोर्निया की यूनिवर्सिटी ने कैलिफ़ोर्निया की यूनिवर्सिटी ने जो उस बुक में कैलिफ़ मैं आपको आपके डीएम पे अभी वो लिंक भेजता हूँ।
बताएँ। फिर आप एलियन पे पहुँच गए। टीवी और यू आप ये बताइए प्रगुन हाँ, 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 वेबसाइट बताइए वेबसाइट बताइए। नहीं, नहीं, लिंक नहीं भेजूँगा, मैं यहीं पे ओपन करूँगा ना। मैं यहीं पे ओपन करूँगा, वेबसाइट बताइए।
हाँ, तो आप खोल लीजिएगा ना, आप खोल लीजिएगा, रुकिए मैं आपको भेजता हूँ।
बताइए, मैं वेट कर रहा हूँ आपका।
साथ-साथ सुनते भी रहिए, मैं भेज भी रहा हूँ, लिंक कॉपी कर रहा हूँ, साथ-साथ भेजते सुनते भी तो उसमें उन्होंने तो
हाँ, हाँ, मैं सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ। उसको मैंने ऑलरेडी आपकी कैलिफ़ोर्निया यूनिवर्सिटी को डिबंक कर रखा है ना, तो इसीलिए मैं सुनूँगा, पूरा सुनूँगा। और जो वेबसाइट आप बताएँगे उसको भी खोल के दिख देखूँगा अभी।
तो उसमें तो उसमें जो तो उसमें जो तो उसमें जो तो उसमें जो एरोनॉटिक की शेप मतलब उस प्लेन की जो शेप की बात करी है वो प्रूव कर दिया है कि वो एरोडायनामिकल है।
कहाँ लिखा हुआ है कि उसने विमान उड़ाया था। हाँ, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस कर लेंगे। आप नहीं, वो सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे। आप बस जो है ना मुझे दिखा दीजिए कि किस वेबसाइट ने कह दिया है कि उसने विमान उड़ाया था।
मैंने आपको Instagram पे Instagram पे भेजा मैंने आपको Instagram पे।
अरे Instagram पे आप क्यों भेज रहे हैं? आप यहीं प्राइवेट चैट पे भेजिए ना।
प्राइवेट चैट में भेज दो यार, Instagram में दीजिए, सब लोग खोल के देख लेंगे।
यहाँ पे प्राइवेट चैट में
ठीक है, ठीक।
Instagram में क्यों भेज रहे हैं?
कोई भी खोल कर देख लेगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक।
हाँ, प्राइवेट चैट में डालिए।
यहाँ पे जो है भारत में अ, भारत में विमान बनता है, एरोनॉटिक्स डिपार्टमेंट है, कई सारे ऐसे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हैं, जैसे आईआईएससी बेंगलुरु है, वहाँ पे एरोनॉटिक्स डिपार्टमेंट है, तो वहाँ पे वेल रिसर्च होती है।
जी।
तो ये सारे लोग जो हैं, वहाँ पे रिसर्च करते हैं, तो उन लोगों को भी पता होना चाहिए कि हमारे देश में पहला विमान किसने उड़ाया था।
जी।
अब मान लेते हैं उनको नहीं पता है और आप जिसका हवाला देने की कोशिश कर रहे हैं, वो फेक न्यूज़ है, वो सिर्फ़ सोशल मीडिया पे है, एजुकेशनल किसी को पता ही नहीं है, ना किसी रिसर्च में है, ना कहीं नाम है, कहाँ घूम रहा है, तो जितने फेंकू हैं जो रोज़ फेक न्यूज़ फैलाते हैं, उनके चैनल पे घूम रहा है। एशियन एलियन का उदाहरण दे रहा है, वो ब सबसे बड़ा फेंकू है। वो क्या करता है कि बुद्धा को अ, नदी के एक साइड में खड़ा करता है, बताता है कि एलियंस आए थे, उठा के उनको दूसरे साइड में पहुँचा दिए। ऐसी बेवकूफ़ी भरी बातें दिखाता है, उसका उदाहरण दे रहे हैं आप। तो हमें जो है ना आप ऐसा ऑथेंटिक सोर्स दिखाइए ताकि जहाँ जो यहाँ के पब्लिक हैं, उनको भी पता चल सके कि हाँ, आप कहना क्या चाह रहे हैं, आपके पास कोई एविडेंस भी है। और आपको थोड़ा-सा जानकारी और दे देता हूँ मैं।
जी।
अच्छा यहाँ पे अमित जी आने वाले थे। ओके।
आप अ, यहीं भेज दो ना प्राइवेट चैट पे।
सर नमस्कार। अ,
नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार। हाँ, मैं आपका प्राइवेट चैट ओपन कर लेता हूँ। इसमें अभी तक आपका दिखा नहीं मुझे। प्राइवेट चैट में आपका कोई भी चीज़ मुझे लिंक नहीं दिख रहा है।
ये मैंने कोड करा कॉपी।
अच्छा, मैं चेक करता हूँ। हाँ, ये मुझे ये तो यूट्यूब का आप लिंक दे रहे हैं। आपके पास वेबसाइट नहीं है? आपके पास कोई भी
दूसरे की वीडियो नहीं चला सकते सर हम अपने आपके पास जो
तो इसी
हाँ, वो वो कॉपीराइट आ जाएगा ना।
वेबसाइट है उसका लिंक दीजिए आप।
इसका ए, आप ऐसे का दे रहे हैं जो ऑलरेडी मेरे पर 2-3 बार कॉपीराइट मार चुका है। प्रवीण मोहन को जब डिबंक कर रहा था, उसी में इसका दिखाया था कि इसने किस तरह से बुद्धिस्ट जो है पेंटिंग को दिखाकर उसमें एलियन दिखा रहा था। उस पे दिखा रहा था कि उनका यान है और उसको उड़े थे। उस पे इसने कॉपीराइट मार दी थी। उसी का आप दे रहे हैं फिर से कॉपीराइट फिर मरवा देंगे आप। आप यूट्यूब का मत दीजिए, वेबसाइट दीजिए आप।
अरे नहीं, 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 ये प्रवीण मोहन का नहीं है, प्रवीण मोहन का नहीं।
अरे प्रवीण मोहन वही बोल प्रवीण मोहन का नहीं बोल रहा हूँ मैं, ये एशियंट एलियन का आपने
अरे वेबसाइट मैं कहाँ से ढूँढूँ यार अभी?
सर स्क्रीन शेयर कर दीजिए, एरोप्लेन डिजाइन दिखा देता हूँ उनको, पहले वाला उल्टा हो, पुराने वाला, बापूजी तलपड़े से भी पहले का।
भेजा है मुझे। मैं मैं उससे भी सॉलिड एविडेंस इनको दूँगा ना, इन्होंने मेरी वीडियो ही नहीं देखी है। मैं बार-बार कहता हूँ कि जितने भी टुन्नी लोग हैं, उनसे कहता हूँ कि अगर मुझसे डिबेट करना है रुक जाइए, आपको जब मौका दिया जाएगा तब बोलिएगा।
नहीं देखी है मैंने मैंने यार पहले तो आप ये टुन्नी तुन्नी बोलना बंद कीजिए ये।
प्रगुण अत्रि मैं बोल रहा हूँ कि रुक जाइए, जब आपको कहा जाएगा तब बोलिएगा। तो जितने भी टुन्नी लोग हैं उनसे मैं ये कहता हूँ कि आप लोग मुझसे जब भी डिबेट करने आए तो पूरा तैयार होके आइए, अपने तर्कस के सारे बाण लेकर आइए। ये नहीं कि मेरी वीडियो का एक मिनट देखा या किसी आलोचक के द्वारा देख लिया, अब वो क्या गलतफहमी फैला रखा है उसको लेकर आप मेरे पास आ गए, मैंने सबूत मांगा, आपके पास नील बटे सन्नाटा, यही हाल आपका है। अगर वो वीडियो आपने ध्यान से देखा होता तो मैंने एक वेबसाइट खोल के दिखाई है उस पे, और वो वेबसाइट से मैंने दिखाया है कि जो रिसर्च पेपर छपा है आईआईएससी बेंगलुरु ने 1974 में यह रिसर्च हुई थी। जो आईआईएससी बेंगलुरु है वो तो पता ही होगा, टॉप 10 में रहता है ये इंस्टीट्यूट, इंडिया में टॉप 3 में भी रहता है। तो वहाँ की जो एरोनॉटिकल डिपार्टमेंट है, वहाँ की जो मैकेनिकल डिपार्टमेंट है, उन्होंने इस पर रिसर्च किया। मैं वो रिसर्च पेपर जो है फिर से शेयर कर दे रहा हूँ, क्योंकि आपने वो वीडियो ही नहीं देखा है, इसीलिए मुझे दोबारा यहाँ पे शेयर करना पड़ रहा है इसको। तो ये आप देख रहे होंगे, इसने जो जिसका आप हवाला देते हैं उसको यहाँ पे लिखा हुआ है, हाँ, critical study of the work Vaimanika Shastra, उस पर पूरा इसने रिसर्च किया है। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये रिसर्च करने वाले कौन लोग हैं। ये आप देखिए एच एस मुकुंदा हैं, एस एम देशपांडे हैं, ये सारे वही लोग हैं। और कर्नाटक, ये देखिए Indian Institute of Science Bengaluru, I I S Bengaluru का है ये, और 1974 में इन्होंने इस चीज़ का किया था। किस डिपार्टमेंट के हैं, तो ये जब आप समरी पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको ये भी पता चल जाएगा कि जो दोनों डिपार्टमेंट है, एरोनॉटिकल डिपार्टमेंट और मैकेनिकल डिपार्टमेंट के ये लोग थे। तो इन्होंने रिसर्च करके बाकायदे ये बात बताई है कि कभी भी ये प्लेन उड़ा ही नहीं। मैं वो भी पॉइंट दिखा देता हूँ, बहुत लोगों को डाउट रहता है, जैसे आपने है, ये देखिए ये पॉइंट यहाँ पे बीच में ठीक ऊपर क्या लिख रहे हैं, doctor Talpade of Bombay tried to make models under the guidance of Shastri ji, but that he was not successful in making any of them fly. यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, पूरा आप पढ़ लेंगे तो इसमें कहीं भी ये बात नहीं आएगी कि कहीं भी किसी तलपड़े ने कोई विमान उड़ाया था। ये रिसर्च पेपर जो है आईआईएससी बेंगलुरु ने छापा है, और आप लोग जो है ये कंक्लूजन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये 1900 एंड 1922, देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि 1922 by Pandit Subba Rao Shastri by technique unclear to us at the moment. तो ये 1922 और 1900 के बीच के में ये वैमानिका शास्त्र जो है ये लिखा गया था, वास्तव में ये 1922 पाया, पाया गया है। तो यहाँ पे आप बताते हैं 1895 में, अरे वो किताब भी तब तक नहीं लिखी गई थी। 1903 में जब पहली बार राइट ब्रदर्स ने उड़ा दिया था, उसके बाद से 1922 में सुब्बा राव शास्त्री ने ये षड्यंत्र किया था। ये पूरा षड्यंत्र भी यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे ना, ये, ये पूरा ये ऑथरशिप ये चीज आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये खुद से ही क्या किए थे कि लिख के और प्रचार फैला दिए थे कि भाई हम जो है हमको इनलाइटमेंट हुआ है वहां से आया हुआ है, और खुद ही पांडुलिपि अलग-अलग जगहों पर फेंक आए थे और दोबारा गए और बता दिए कि किसी भारद्वाज ऋषि का लिखा हुआ हमको मिल गया है पुराना, जबकि खुद ही लिख के ये किए थे। तो इनकी कॉन्स्पिरेसी ये पकड़ी गई थी। इस पूरे रिसर्च पेपर को आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए, ये Shri G V Sharma was a close associate of Pandit Subba Rao Shastri. During his later years it appears that Shastri ji who was supposedly endowed with certain mystical power used to spell out shlokas. तो इन्होंने ये सारी बातें मेंशन की, वो खुद लिखते थे और जाकर जो है झूठ मूठ का बाद में ये फैला दिए कि किसी भारद्वाज ने लिखा हुआ है। इस रिसर्च पेपर को फिर से शेयर कर दूंगा। उस जिस वीडियो का आप बता रहे हैं ना, उसमें भी मैंने शेयर किया हुआ है कि कैसे ये अंग्रेज एक बंदा था जो बगल के पॉलिटेक्निक कॉलेज में थोड़ा सा बताता है, इंजीनियरिंग डिजाइन करता था, उसको पकड़ के डिजाइनिंग बनवा लिए थे और खुद से श्लोक संस्कृत में लिख लिख कर फर्जी अफवाह फैला दिए थे। और आप लोग जो है न तो मेरी वीडियो क्लियरली देखते हैं, न पूरा देखते हैं, न जांच करते हैं, न जो रेफरेंस देता हूं वहां पे दे देता हूं। इस रिसर्च पेपर को भी मैंने शेयर किया, इसको भी पढ़ने का किसी ने वो नहीं उठाया। और तमाम इतने पचास से ज्यादा लोग हैं जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि vimanshastra होता है तो ये झूठ बोल रहा है, वो बोल रहा है। अरे भाई साहब, ये मैं कहाँ बोल रहा हूँ, ये तो ऐसे बेंगलुरु बोल रहा है कि कभी कोई प्लेन ही नहीं उड़ाया उसने तलपड़े ने। और ये पता नहीं एक गपोड़ा लाल है, वो क्या नाम है उसका, राजीव फिक्षित दीक्षित, वो उड़वा दिया था, मुंह से ही उड़ा दिया था। ऐसे लग रहा था जैसे कागज का बनाया, उड़ा दिया ऐसे। अब बताइए इस पे आपका क्या कहना है? आप ही से पॉइंट ले लेता हूं, आप ही बता दीजिए। अब ये अगर आईआईएससी बेंगलुरु का रिसर्च पेपर गलत है तो इससे बड़ा एविडेंस आपको देना पड़ेगा इसको गलत ठहराने के लिए। अब यूट्यूब के वीडियो से तो नहीं हो पाएगा। आप बताइए कोई ऑथेंटिक इससे भी बड़ा रिसर्च पेपर जो इसको गलत साबित कर दे। बोलिए अत्रि भाई, कहाँ गए?
इसमें मैटिया सेल्विना माहिडोल यूनिवर्सिटी एक यूनिवर्सिटी है लंदन में, उसमें अ, समरा आपने चलो विमान शास्त्र की बात तो चलो अलग, अब इसमें आया है समरांग सूत्रधारा समरांग सूत्रधारा।
हम्म हम्म हम्म। नहीं, आप पहले वो पॉइंट क्लियर कर दीजिए ना, पहले पहले वो पॉइंट क्लियर कर दीजिए ना, तलपड़े वाला जो आप बताते रहे थे कि वही विमान राइट ब्रदर्स से पहले ही आठ साल पहले उड़ा दिया था अठारह सौ पंचानवे में, वो तो क्लियर कर दीजिए।
8 साल पहले से ही नहीं, अभी 11th सेंचुरी में इसमें आप देख लीजिए अ, मैं आपको पढ़ के दिखाता हूँ बस 11th सेंचुरी में, 11th 11th अभी मैं आपको
हाँ हाँ, कौन से सेंचुरी में? नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट। अच्छा, इलेवेंथ सेंचुरी में, मतलब जब अ, ये मोहम्मद गोरी सोमनाथ सोमनाथ लूट रहा था तब की बता रहे हो आप?
सर मैं इनसे ना कुछ पूछना चाह रहा हूँ।
जी अमित जी बताएं।
हाँ मैं मैं पूछना जी। सर आप ये बताइए कि
मैं दिखा दूंगा, नाइन्थ सेंचुरी में भी किसी ने उड़ाया था, मैं दिखा दूं शेयर करके स्क्रीन।
<laughs>
नाइन्थ सेंचुरी में अरब वर्ल्ड में किसी ने उड़ाया था।
मैं साइंस जर्नी भाई से बात हाँ, तो इसमें आप देखिए the Samrang Sutradhara is a encyclopedia work.
ओके, प्रगुन प्रगुनत्री प्रगुनत्री आप किसी से भी बात करें। देखिए प्रगुनत्री, मैं ये कह रहा हूं कि जो मैंने एविडेंस दिखाया है उस एविडेंस तगड़ा एविडेंस आपको दिखाना पड़ेगा अगर आपको अपनी बात सही करनी है तो।
जी।
आपको दिखाना पड़ेगा कि जो भारत की जो टॉप इंडियन इंस्टीट्यूट्स हैं उसमें ये आईआईएससी बेंगलुरु भी टॉप 3 टॉप 5 में हमेशा रहा है। अगर इससे बड़ा आपके पास कोई एविडेंस है, भारत का किसी एरोनॉटिकल डिपार्टमेंट ही अगर खुद कह रहा है या अपने दस्तावेज में लगा के रखता है तलपड़े का फोटो कि यह हमारे पहले साइंटिस्ट हैं जिन्होंने विमान उड़ाया था, वो एविडेंस अगर आप दिखाते हैं ऑफिशियल तो ही मैं मानूंगा।
जी, जी।
अब ये आलतू फालतू की चीजें मत बताइए और भागिए मत।
ठीक है।
ये जो मैंने दिखाया है उसको पहले क्लियर कर लीजिए, इस पर आपका क्या स्टैंड क्या है?
मैं नहीं भाग रहा हूँ, अनम्यूट आपने किया मेरे को। मैं आपको इससे सॉलिड एविडेंस दिखा देता हूँ।
पहले इस पॉइंट को क्लियर कीजिए, आप क्या, आपका क्या कहना है? अच्छा, इसका आपका कहना क्या है कि तलपड़े ने उड़ाया था कि नहीं उड़ाया था? अब बताइए, मैंने तो दिखा दिया। आपको क्या लग रहा है कि ये गलत लिखा है?
लग तो बात तो ठीक लग रही है आपकी भी।
कहाँ? आ, मतलब आप ये मानते हैं कि तलपड़े ने नहीं उड़ाया था?
अब मैं ये भेज रहा हूँ आपको।
नहीं, मैं ये क्लियर कर दीजिए, कहिए कि अच्छा, प्रूफ नहीं, मतलब ये
नहीं, अभी ये भी प्रूफ नहीं हुआ है पूरा।
सर ये
गलत लिख रहा है।
नहीं, नहीं, अभी देखिए ये जो लिंक ये मैंने अभी एक लिंक भेजा है।
सर ये
अरे वो मैं देख लूंगा, पहले ये पॉइंट तो क्लियर कीजिए, इस पर आपका क्या कहना है?
मैंने कब कहा ये गलत लिख रहा है?
अच्छा, आप कह रहे हो ना कि मान रहे हो ना कि ये सही लिख रहा है, तलपड़े ने कोई विमान नहीं उड़ाया था। अरे यस नो बोल दो भाई अत्रि महोदय।
पर अग, ये एक रिसर्च पेपर ऐसा भी आता है, पर एक रिसर्च पेपर ऐसा भी आता है कि राइट ब्रदर्स ने उनसे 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 प्लेन बनाने की टेक्नोलॉजी ली।
अरे एक रिसर्च पेपर नहीं, ये ये वही दूसरा रिसर्च पेपर दिखा दो, मैं वेट कर रहा हूँ ना। आप आईआईएससी बेंगलुरु का ही या उसके टक्कर का ही कोई रिसर्च पेपर दिखा दो जो बता रहा हो।
नहीं, मैं भेज चुका हूँ, भेज चुका हूँ, प्राइवेट चैट पे भेज चुका हूँ मैं।
अब जो- हाँ, उसमें कहाँ लिखा है कि तलपड़े ने विमान उड़ाया था? इसमें कहाँ लिखा हुआ है?
आप खोलो तो सही।
अरे मैं खोल लिया हूँ, मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, आप मुझे बताओ ना कहाँ पे लिखा हुआ है कि तलपड़े ने विमान उड़ाया था।
इसमें राजा भोज ने अपने समय पर विमान उड़ाया था, ये पढ़ी है, मैं आपको ये बता रहा हूँ।
अरे राजा भोज ने क्या फर्जी चीज
हद है यार।
अरे विमान उड़ाया
आप भेजे हो,
सर मैं
था वो तो वास्तुशास्त्र
ये तो फर्जी चीज
मैं यहाँ
का, मैं
है।
पे सर मैं थोड़ा बीच में
स्क्रैप कर देता हूँ स्क्रीन, वो वास्तुशास्त्र और
ये तो फर्जी
एक बात बोलना
मंदिर का बात कर रहा है।
अ, एक एक अ, मैं मैं यहाँ पे साथियों चाहूंगा अमित जी बोलें और सब लोग थोड़ा सा सुनेंगे।
चाह रहा हूँ एक्चुअल में। हाँ, ये क्या है ना सर, अभी क्या हुआ है कि जो विज्ञान है ना उसकी तो इन्होंने पूरा ही का पूरा अ, अ, मटियामेट कर दिया सर।
हम्म। बलात्कार कर दिया इनने।
हुआ क्या था, हाँ देखिए, मैं मेरे को नहीं पता कि ये किस फील्ड से है, साइंस फील्ड से है कि नहीं, मगर मैं मैं जो हूँ मैं साइंस फील्ड से हूँ, एमटेक किया हूँ मैं। तो होता क्या है सर एक्चुअली में, वो विमान दसवीं ग्यारहवीं सेंचुरी में नहीं उड़ाया जा सकता था ना। उसका कारण है एक बहुत बड़ा। अ, जब कोई फ्लाइट जिसको हम बोलते हैं स्टेडी फ्लाइट, यानी एक अगर कोई ऑब्जेक्ट है, कोई वस्तु है, अगर उसको हर समय अ, अ, उड़ान में रहना है, उसको हम बोलते हैं स्टेडी फ्लाइट। तो उसका एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है सर, ठीक है। तो हो क्या रहा था 1903 से पहले भी जो अ, अ, राइट बंधु हैं, इनके पहले भी बहुत ऐसी कोशिश की जा रही थी कि ये जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है इसको कैसे कंट्रोल किया जाए जिससे कोई ऑब्जेक्ट जो है, कोई वस्तु जो है वो स्टेडी फ्लाइट में रहे। तो जो अ, अ, मील का पत्थर साबित हुआ ना 1903 में, तो वो र- राइट बंधुओं ने दरअसल एक तरीका निकाला, उसको उन्होंने नाम दिया थ्री एक्सिस कंट्रोल सिस्टम।
तो अगर कोई वस्तु जब होती है ना तो उसको तीन एक्सिस पे, पिच, रोल और यॉ एक्सिस, ठीक है, इसको अगर मेंटेन किया जाता है तो जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, ठीक है, वो ऐसी बनती है कि कोई भी वस्तु जो है वो अ, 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 सतत उड़ान पे बनी रह सकती है। अब जब मैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी की बात कर रहा हूं तो आपको याद होगा कि जो ग्रेविटी है, ठीक है, इसकी जो खोज है, ये जो टर्म है, ये किसने दिया था? आइजैक न्यूटन ने। तो कहां से दसवीं ग्यारहवीं सेंचुरी में इनका राजा भोज प्लेन उड़ा पा रहा था, जबकि उस समय तक ग्रेविटी, सर ए, नहीं ए, आप काट लीजिएगा सर, जब मैं पूरा कंप्लीट कर लूंगा आप काट लीजिएगा आराम से, मेरे को पता है आप काटोगे।
हुँ। अब मैं आपकी बात को काटना चाहूँगा अब मैं आपकी बात को काटना चाहूँगा। जी, जी।
हाँ। तो दसवीं ग्यारहवीं सेंचुरी तक अगर हमको ग्रेविटी के कॉन्सेप्ट ही नहीं पता थे, ठीक है, कि ग्रेविटी दरअसल काम कैसे करती है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट को आप उड़ा कैसे पाओगे, पहली बात। और दूसरी बात यह है सर, अगर मान लीजिए जैसा कि ये लोग क्लेम करते हैं कि भाई हमारे यहाँ पे सब हो गया है ना, हम ही ने एक ठो प्लेन बनाया उड़ा लिया बस, अब क्या हम भूल गए, तो फिर हम तो बहुत ही, मैं बोलता हूं कि हमसे ज्यादा मूर्ख कौम दुनिया में कोई नहीं आई है आज तक, कि हमारे पास पूरा विज्ञान था लेकिन हम लोग भूल गए हैं। तो अब आप सर मेरे पॉइंट को आप बैठ के काटते रहिए, मैं नहीं जानता आप साइंस के फील्ड से हैं कि नहीं है, लेकिन जो साइंस वाले लोग हैं जो मेरी बात को सुनेंगे वो समझ जाएंगे कि मैं ठीक ही बात कर रहा हूं।
जी, जी, अब
1903 में सेंटर ऑफ ग्रेविटी को कैसे ऐसा मेंटेन किया जाए, इसको तोड़ने का जो तरीका था, इसकी कीमिया जो है वो राइट बंधुओं ने निकाल ली थी। ये था असल मामला पूरा।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ओके, मैं समझ गया और इनका जो प्रगुण अत्रि की जो बात है ना अ, प्रगुण अत्रि जो कह रहे हैं कि राजा भोज ने राजा भोज ने, अरे राजा भोज जो है वो गंगू
अब मैं कहूँ?
सर स्क्रीन शेयर कर दीजिए सर।
तेली और तेल और मालिश में ही हैरान था वो। वो प्लेन वलेन नहीं बनाया था, ये हवा-हवाई फायरिंग मत मारिए। वो उस दौर जो 11th सेंचुरी की बात कर रहे हो ना अरे प्रगुण अत्रि रुक जाओ पहले, ये रिसर्च पेपर में सारी बातें लिखी हुई है, पूरा रिसर्च किया गया है, ए टू जेड किया गया है, आपने पढ़ा-वढ़ा कुछ नहीं है।
नहीं, मैं आपको अब आप अब मैं कुछ कहूँ अब मैं कुछ कहूँ?
मैं क्लियरली बता रहा हूँ, अगर आपको मुझसे आगे फर्दर डिबेट करना है तो सिर्फ एविडेंस पे मैं बात करूंगा। आप एविडेंस दो मुझे और ये भी दिखाओ कि राजा भोज ने कहीं लिख दिया है नहीं, आप दिखाओ कि कहाँ वहां आर्कियोलॉजिकल एविडेंस उसके विमान का मिल गया है। कैसे साबित हुआ कि हाँ वो सिर्फ कागज पे गप नहीं हाँक रहा था, जैसे पुष्पक विमान की गप है जिसमें खच खच्चड़ बंधे हुए थे और ऐसे ही हवा में उड़ रहा था, फर्जी वाली बातें।
सर स्क्रीन शेयर कर
अब
आपको
दीजिए मेरा।
सुनिए, सुनिए, सुनिए।
आर्कियोलॉजिकल एविडेंस दिखाना पड़ेगा कि हाँ ऐसी कुछ चीजें बनी थी, उस समय बनी थी जब जब भारत में ये मोहम्मद भी जो है आके और सोमनाथ मंदिर लूट के ले जाता है, हज़ारों ब्राह्मणों को गर्दन काट के जाता है, मर्द मंदिर मूर्तियाँ तोड़ के जाता है और आप विमान बैठा के मरकरी का अ, वो ईंधन लगा के अ, कहाँ उड़ा रहे थे?
सुनिए, सुनिए।
बकरी चरा रहे थे क्या उस पे? ईंध वो उस पे क्या बोलते हैं विमान पे?
अब मेरी बात सुनिए। अब बात तो सुनिए।
उसी समय। प्रगुण अत्रि मैं कोई डिस्कशन नहीं सुनना चाहता, मैं सिर्फ़ ये सुनना चाहता हूँ, आपके पास कोई एविडेंस है जो आपने क्लेम किया है तो दिखा दीजिए। हम यहाँ पे जो लोग बात कर रहे हैं उसमें हमें कोई डिस्कशन नहीं सुनूँगा कि उन्होंने ये कह दिया, वो कह दिया।
अब
आपके पास अब कोई फर्दर एविडेंस है तो शेयर कीजिए और नहीं तो फिर मैं किसी और को ले लूँगा।
नहीं, आप मेरी बात तो सुनो यार। अभी इन्होंने कहा कि अन सर आइज़ैक न्यूटन ने सर आइज़ैक न्यूटन ने ग्रेविटी की खोज करी।
नहीं, आप आपको एविडेंस देना होगा। प्रगुण अत्रि नहीं, नहीं, मुझे उसे कुछ नहीं सुनना। प्रगुण अत्रि प्रगुण अत्रि मुझे कुछ भी नहीं सुनना।
तो वैशेषिक दर्शन में महर्षि कणाद ने ग्रेविटी के बारे में कैसे बना दिया वैशेषिक दर्शन?
अरे वैशेषिक दर्शन अरे आप क्या बता दिया है?
अरे भैया मेरे, जब आइजैक न्यूटन ने ग्रेविटी दुनिया को बताया कि एक फोर्स है जो काम करती है, तो उसको उसने कंप्लीटली एक्सप्लेन किया है कि ये क्या चीज है, कैसे काम करती है।
आपको मिला है?
आप वो कौन से ऋषि मुनि का बता रहे हो, उसमें थोड़ा दिखाओ ना मेरे को कि कहाँ उसने लिखा है।
हाँ, एक थोड़ा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस दिखाओ तो, कौन से वैशेषिक दर्शन है, कब मिला है, कब आया है, कब प्रिंट हुआ है?
आ, आ, आप आपने वो अब ग्रेविटी की क्या ग्रेविटी की क्या ग्रेविटी कौन-सी आर्कियोलॉजी ग्रेविटी को अनंत काल से जी।
अच्छा मेरे को आप एक बात बताओ सर, सर अच्छा अच्छा सर एक मिनट, आप मेरे को एक बात बताओ, आपको ऐसा लगता है क्या कि अगर उस समय ये बात लिखी गई होती तो पूरी दुनिया मिलके हम लोग के खिलाफ में एक ऐसा उन्होंने अ, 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 वो रचा साजिश कि भाई ये भारत में हो गया है लेकिन अब इसको छुपाते हैं हम लोग, है ना।
जी। जी।
अब ऐसा करते हैं कि एक आइजैक न्यूटन के नाम पे इसको हम डालते हैं, क्यों?
आपकी आवाज़ नहीं आ रही।
क्योंकि ये वहां पे हो गई है तो हम लोग के खिलाफ पूरी दुनिया हमारे विरोध में खड़ी हो गई थी। आपको लगता है ऐसा हुआ होगा? थोड़ा सा मतलब मैं अभी तो चलो साइंस की बात ही नहीं करता, कॉमन सेंस की बात करता हूं।
हाँ।
आप थोड़ा सा सोचिए कि अगर मान लीजिए दसवीं ग्यारहवीं सेंचुरी में कोई प्लेन उड़ रहा था तो फिर वो कहाँ गया वो पूरा विज्ञान? हम मतलब हम भूल गए या हमसे कोई चुरा के ले गया क्या हमसे कोई? देखिए आप लोग इस तरह की बात करके ना एक्चुअल में आप अपने देश का ना मजाक बनवाते हैं।
अ आ मज़ाक उड़ाते हैं। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल, बाकी दुनिया भी हँस रही है, जो अन्य देश के जो दर्शक हैं वो हँसते हैं कि कैसे ये बेवकूफ से हैं। ये लोग गुलाम पे गुलाम होते जा रहे थे और दूसरा बता रहा है कि नहीं उस समय हम प्लेन उड़ाते थे। देखिए भाग गए ये, कहाँ चले गए ये, कहाँ गए? अच्छा ये तो बॉक्स में भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, भाग ही गए ये।